दोसो एक्किस वादिया अनुजिवयों का राजय के प्रतिक कर्तवय का हो रणन पुसकर कहते हैं भृत्यकों राजय की अग्या का उसी प्रकार पालन करना चाहिए जैसे सिस्चे गुरुकी और साधविस्त्रिया आपने पती की अग्या का पालन करती है राजा की बात पर कभी अपएक्श अक्सिप नकरे सदा ही उसके अनुकुल और प्रियवचन बोले यदी कोई हित की बात बतानी हो और वह सुनने में अप्रिय हो तो उसे चाहिए राजा से कहना चाहिए किसी आयके काम में नियुक्त होने पर राज की अधन का आपरण न करे। राजा के सनमान की अपिक्सा न करे। उनकी वेसभुसा और बोल चाल की नकल करना उचित नहीं है। अंतपुर के सेवकों के अध्यक्स का करतवय हैं कि वह ऐसे पुरुसों के साथ ना बैठे जिसका राजा के साथ वैर हो तथा जो राज दरबार से अपमान पुर्वक निकाले गए हो। पृत्य को राजा की गप्तबातों को दूर्सरों पर प्रगटनी करना चाहिए। अपनी कोई कुशलता दिखा कर राजा को विशेस सन्मान एवन परसन्ना करना चाहिए। राजा कोई गुप्तबात सुनावे तो उसे लोगों में प्रकासित न करे यदि वे दूसरे को किसी काम में लिये आज्या दे रहे हो तो स्वयम ही उठकर रहे महाराज मुझे आदेश दिया जाए कौन सा काम करना है मैं उसे करूंगा राजा के दिये हुए वस्त्र आभुसन तदा रत्ना आधी को सदा धारण किये रहे बिना आज्या के दरवाजे पर अथवा रुक और किसी अयोग्यस्तान पर जहां राजा की द्रस्टी पढ़ती हो न बैठे जमबाय लेना धुकना खासना क्रोध प्रगट करना खाट पर बैठना बौवे टेड़ी करना अधो वायो छोड़ना दता डकार लेना आधी कारिया राजा के निकट रहने पर न करे उनके सामने अपना गुण प्रगट करने के लिए दूसरे को ही युक्ती पुरुवक न्युक्त करे शठता लोलूपता चुगली नस्तिकता नीचता दता चपलता इन दोसों का राज सेवकों को सदा त्याक करना चाहिए पहले स्वयम प्रयत्न करके अपने में वेद विद्या यवं सिल्पकला की युग्यता का संपाधन करे उसके बाद अपना दन बढ़ाने की चेश्टा करने वाले पुरुषों को अभ्यूदे के लिए राजा की सेवा में प्रोर्ट होना चाहिए उनके प्रियपुत्रे वो मंत्रियों को सदा नम्सकार करना उचीत हैं केवल मंत्रियों के साथ रहने से राजा का अपने उपर विश्वास नहीं होता अन्तह उसके आहर्दिक अभिप्राय के अनुकुल सदा पुरियकार्य करे राजा के स्वभाव को समझने वाले पुरुष के लिए उचित हैं कि वह विरक्त राजा को त्याग दे और अनुरक्त राजा से ही आजिविका का प्राप्त करने की चेस्टा करें बिना पुछे राजा के सामने कोई बात न कहें किन्तो आपक्ति के समय ऐसा करने में कोई हर्ज नहीं है राजा प्रसन हो तो वह सेवक के विनयुक्त वचनों को मानता है उसकी प्राथना को स्विकार करता है प्रेमी सेवक को किसी रहस्य अस्तान मतलब अन्थपुरादी में देख ले तो भी उस पर संका संदे नहीं करना करता है वर अब दरबार में आये तो राजा उसकी कुशल पुछता है उसे बैठने के लिए आसन देता है उसकी चर्चा सुनकर वह प्रसन होता है वह कोई अप्रिय बात भी कह दे तो वह बुरा नहीं मानता उल्टे प्रसन होता है उनकी दीवी चोटी-चोटी वस्तु भी राजा बड़े आधर से ले लेता है और बात्चित में उसे याद रखता है उक्त लक्षणों से राजा अनुरक्त है या विरक्त वह जानकर अनुरक्त राजा की सेवा करे उसके विप्रिज्य विरक्त है उसका साथ छोड़ दे इस प्रकार आधी अग्ने माप पुराण में अनुजी विवरुत्त कथन नामक दोसों किस वाध्या पुरा हुआ